Hello friends, welcome to mechanical tech Hindi. Friends, पिछले काफ़ी समय से आप में से बहुत से लोगों का क्यूरीज आ रहा था scooter के gear oil को लेकर, तो आज मैं आपके लिए इसी टॉपिक पर वीडियो लेकर आया हूं। और आज के इस वीडियो में आपको gear oil को कंप्लीटली चेंज करके भी दिखाऊंगा और इससे रिलेटेड जो भी आपके डाउट्स है वो सब मैं इस वीडियो में क्लियर करने वाला हूँ। तो चाहे आपके पास किसी भी कंपनी का कोई भी scooter हो या अगर अभी आपके पास scooter नहीं लेकिन फ्यूचर में कभी आप खरीदोगे तो आज का ये टॉपिक आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। अब फ्रेंड्स, वैसे देखा जाए तो स्कूटर्स गियरलेस होते हैं, इनमें गियर्स को नहीं दिया जाता, फिर भी इनके गियर बॉक्स में gear oil को डालने की जरूरत होता है क्योंकि इनमें सीवीटी यानी कि कंटिन्यूअस वेरिएबल ट्रांसमिशन सिस्टम को दिया जाता है। यहाँ पे बेल्ट और पुली का अरेंजमेंट होता है। इसके ऊपर हमारे चैनल पर डिटेल और प्रैक्टिकल वीडियो है, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अब देखो, दिक्कत कहाँ से शुरू होने लगती है, मैक्सिमम लोगों को पता नहीं होता gear oil के बारे में स्कूटर्स वाले। तो बहुत से लोग क्या करते हैं कि बहुत लंबे समय तक, या सच कहूँ तो बहुत से लोग ऐसे होते हैं जो कि कभी भी अपने scooter के gear oil को चेंज कराते ही नहीं है। अगर मैकेनिक को नहीं कहा जाए तो वो भी इसे चेंज नहीं करता है, नुकसान आपका होता है। वैसे आपका scooter कितना चल चुका है और आज तक आपने कभी gear oil को चेंज कराया कि नहीं कराया, ये आप इस वीडियो में कमेंट जरूर से करना। दूसरा दिक्कत आने लगता है कि भाई चूंकि इसके बारे में पता नहीं होता है तो gear oil को एग्जैक्टली कितने किलोमीटर के बाद या कितने दिनों के बाद चेंज कर देना चाहिए ये भी पता नहीं होता है। इसके बारे में आपको वीडियो में आगे बताने वाला हूँ। और सबसे इंपॉर्टेंट कि जिन्होंने चेंज भी कराना होता है gear oil को, तो वहां पर वो क्या करते हैं कि इंजन ऑयल को डाल देते हैं एज अ gear oil. ये बहुत बड़ा ब्लंडर होता है, ये तो नुकसान और कर देता है क्योंकि देखो होता क्या है कि जो इंजन ऑयल हम अपने स्कूटर्स में डालते हैं वो होते हैं ten W thirty, five W thirty इस ग्रेड के। यहाँ पर इनकी विस्कोसिटी अलग होती है, साथ ही इनका जो एडिटिव्स को यूज किया जाता है वो भी अलग होता है और इंजन ऑयल का जो पर्पस जो लुब्रिकेशन फिल्म वगैरह वो तो बिल्कुल अलग होता है। लेकिन स्कूटर्स में जो gear oil को डालना चाहिए वो होता है एट्टी डब्ल्यू नाइन्टी इस ग्रेड का। ये स्पेशली gear oil जो होते हैं वो स्कूटर्स के लिए ही बनाए जाते हैं। जैसे कि आप मेरे पास यहाँ पे देख रहे हो, ये है कैस्ट्रॉल का eighty W ninety scooter gear oil और इसे ही मैं आपको आज के इस वीडियो में इस scooter में डाल के दिखाने वाला हूं। लेकिन ये कोई स्पॉन्सर्ड वीडियो बिल्कुल भी नहीं है। घर के पास के ऑटोमोबाइल शॉप में मुझे ये वाला gear oil मिल गया तो मैं इसे ले आया और इसे ही यूज करने वाला हूं। इसका जो प्राइस है वैसे तो एमआरपी है सेवेंटी नाइन रुपीज़, लेकिन ये मुझे सिर्फ पचास रुपए में मिल गया। और इसके अलावा भी आपको ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों जगह पे वीडॉल, लिक्विमोली, Yamalube इसके भी scooter वाले gear oil मिल जाएंगे। इनका जो लिंक है ऑनलाइन वाला वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिलने वाला है, तो चाहो तो आप इन्हें ऑनलाइन भी परचेस कर सकते हो, उन्हें ऑर्डर कर सकते हो। तो आगे इस वीडियो को पूरा देखें और अगर आप चैनल पर नए हो या अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर से दबा दे।
आप फ्रेंड्स आप यहाँ पे ध्यान से देखो, आपको ऑयल और 0.12 L यानी कि 0.12 लीटर लिखा हुआ दिखाई दे रहा है। 0.12 L का मतलब हो गया 120 ml जो gear oil है वो हमें यहाँ पे डालना है। जैसे कि मैं आपको यहाँ पे भी दिखा देता हूँ, आप देख लो यहाँ पे 120 ml आपको लिखा हुआ दिखाई दे रहा है, तो हम ये कंप्लीट यहाँ पे डालने वाले, ठीक है। अब यहाँ पे आप गौर करो कि दो आपको अलग अलग बोल्ट दिखाई दे रहे हैं, तो सबसे पहले हमें क्या करना है कि इस नीचे वाले बोल्ट को खोलना है और जो gear oil ऑलरेडी इसके अंदर में है उसे हमें बाहर निकाल लेना है।
तो आप देखो कि जो gear oil है वो निकलना शुरू हो चुका है। वैसे मैं आपको बताना चाहूँगा कि ये जो scooter है वो करीब 21,000 किलोमीटर चल चुका है और उसके बाद पहली बार इस scooter का जो gear oil है वो चेंज हो रहा है, ठीक है। तो आप देख सकते हो कि क्वालिटी किस तरह से आपको दिखा, दिखाई दे रही है यहाँ पे। अब यहाँ पे आप देखो कि जो पूरा का पूरा gear oil है, आप देख लो किस तरह का दिखाई दे रहा है आपको यहाँ पे, ये पूरा निकल चुका है, ठीक है। बहुत ज़्यादा ये काला हो गया, विस्कोसिटी भी इसकी बिल्कुल कम दिखाई दे रही है, यानी कि ये ख़राब पूरी तरह से हो चुका था, ठीक है। चलो कोई बात नहीं। अब हम लोग क्या करने वाले हैं कि जो नीचे का बोल्ट मैं इसे टाइट कर देता हूँ और जो ऊपर का बोल्ट है इसे खोल देता हूँ और यहीं से अभी हम लोग फिलहाल अभी जो gear oil है वो डालने वाले हैं। अब फ्रेंड चलो मैं इस gear oil को इसके अंदर में डाल देता हूँ। देखो सिंपली इसके अंदर में डालना, आप खुद से ये सब कर सकते हो, आपको मैकेनिक के पास जाने की जरूरत नहीं है। और सिंपली आप इस तरह से पंप कर सकते हो धीरे धीरे करके, हल्का सा एयर लेते हुए, ठीक है, आप इसे पंप कर सकते हो तो ये इसके अंदर में चला जाएगा। और जब तक ये इसके अंदर में जा रहा तब तक मैं आपको बताना चाहूँगा कि देखो फ़ायदा ये मिल जाता है कि अगर आप टाइम टाइम से और सही टाइम पर जो gear oil है उसे चेंज कर दोगे तो एक तो जो scooter का ट्रांसमिशन सिस्टम है वो सही तरीके से काम करेगा, जिससे फ़ायदा ये मिल जाएगा आपको कि एक तरफ जहाँ आपका ट्रांसमिशन सिस्टम का वर्किंग बेहतर होने से आपको आपके scooter से बेहतर एक्सेलरेशन मिलेगा। जब आप अपने scooter को एक्सेलरेट करोगे तो वो ज़्यादा बेहतर तरीके से होगा, scooter का टॉप स्पीड है वो बढ़ जाएगा, साथ ही जो आपका इंजन है उसका परफॉर्मेंस बढ़ेगा, जिसके वजह से आपको ये फायदा मिलने वाला है कि आपको आपके scooter से बेहतर माइलेज भी मिलेगा, क्योंकि पावर लॉस जो है वो यहाँ पे कम हो जाएगा, तो पावर लॉस कम हो जाएगा तो आपको बेहतर आपके scooter से माइलेज भी मिलेगा। तो मैं इसे अच्छी तरह से इसके अंदर में पूरी तरह से डाल देता हूँ। अब आप देखो कि gear oil पूरा इसके अंदर में जा चुका है और अब मैं क्या करता हूँ कि फटाफट से जो बोल्ट है इसे टाइट कर देता हूँ।
अब फ्रेंड्स अगर बात की जाए इन गियर ऑयल्स के चेंज इंटरवल की, इनके कितने दिनों के बाद चेंज करना चाहिए, तो देखो बेस्ट ये होता है स्कूटर्स के लिए कि आप अगर अपने scooter को 20,000 किलोमीटर चलाने के बाद इसे चेंज करते हो तो ये बेस्ट रहता है। लेकिन अगर आप अपने scooter को बहुत ही कम चलाते हो तो फिर भी कंपनी के द्वारा ही ये रिकमेंडेड होता है कि अगर 20,000 किलोमीटर नहीं भी चलाया तो 2 साल में एक बार आपको अपने scooter का जो gear oil है इसे ज़रूर से चेंज कर देना चाहिए। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है जिस पर बहुत से लोगों का ध्यान नहीं जाता है क्योंकि उन्हें पता ही नहीं होता। उम्मीद है कि आज के इस वीडियो से आपको इसके बारे में बहुत अच्छी जानकारी मिल गई होगी। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर से कर दे। वीडियो के बारे में और चैनल के बारे में अपनी राय आप मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। इसके अलावा अगर आप चैनल पर नए हो या अभी तक अपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को भी दबा ले ताकि आने वाले इंपॉर्टेंट वीडियोस के अपडेट आपको नोटिफिकेशन के थ्रू मिलते रहे। मिलते अगले वीडियो में। Thanks for watching this video. Good bye.